हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों, आज है 23 मई 2021 और आज के जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs बन सकते हैं वो मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूं। चलते हैं अपने वीडियो की ओर। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कि तिब्बत अंतर्राष्ट्रीय मुक्ति दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों, तिब्बत अंतर्राष्ट्रीय मुक्ति दिवस 23 मई को मनाया गया है। और 23 मई की बात करें तो 23 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को, इक्यावन को, 23 मई उन्नीस सौ इक्यावन को आज के दिन ही चीन सरकार ने तिब्बत पर अपना जबरन 17 सूत्रीय एजेंडा थोपा था। तो तिब्बत के लिए आज का दिन काला दिन माना जाता है और इसी दिन 23 मई को ही वर्ल्ड टर्टल डे मनाया जाता है दोस्तों, वर्ल्ड टर्टल डे। और वर्ल्ड टर्टल डे हम लोग क्यों मनाते हैं? क्योंकि टर्टल हमारे लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं, हमारे किसान के लिए बहुत उपयोगी होते हैं दोस्तों। आज उसी के उपलक्ष्य में वर्ल्ड टर्टल डे मनाया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों, किस राज्य सरकार ने यह घोषणा करी है कि 12वीं बोर्ड की परीक्षा आप घर पर ही रहकर दे सकते हैं? तो दोस्तों, छत्तीसगढ़ की सरकार ने यह घोषणा करी है कि बारहवीं की परीक्षा, बारहवीं बोर्ड की परीक्षा आप घर पर ही रहकर दे सकते हैं। तो बात आती है छत्तीसगढ़ की, तो ये रही छत्तीसगढ़, ये छत्तीसगढ़ है, यहाँ पर मैप में आप देख रहे होंगे। और छत्तीसगढ़ के सीएम की बात करें तो छत्तीसगढ़ के सीएम हैं भूपेश बघेल साहब, जो कि कांग्रेस से, कांग्रेस से संबंध रखते हैं। दूसरा बात है गवर्नर, यहाँ के गवर्नर जो है अनुसुईया उइके हैं। यहाँ का विधानसभा लेजिस्लेचर कैसा है दोस्तों? तो यहाँ का लेजिस्लेचर एक सदनीय है, यानी कि यहाँ पर विधान परिषद नहीं है। विधानसभा में यहाँ सीटों की संख्या कितनी है? 91। और अगर बात करें लोकसभा की तो 11 सीट है, राज्यसभा की 5 सीट है। यहाँ के यहाँ का हाई कोर्ट कहाँ है दोस्तों? तो बिलासपुर में है। ये रहा छत्तीसगढ़ के बारे में। यहाँ है झारखंड, झारखंड के सीएम है हेमंत सोरेन और झारखंड की राज्यपाल है द्रौपदी मुर्मू। बात आती है उत्तर प्रदेश की दोस्तों, तो उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ के जो गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। बात आती है गोवा की, तो गोवा के सीएम हैं प्रमोद सावंत। आप लोगों को बताना है कि यहाँ के गवर्नर कौन है, क्योंकि मैं डेली आप लोगों के लिए गवर्नर, स्टेट, कैपिटल और ये सब चीज करवाता हूं दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो किस टीम ने यूईएफए वुमेन्स चैंपियनशिप दो हज़ार इक्कीस बीस इक्कीस जीत लिया है दोस्तों? तो ये है बार्सिलोना वुमेन। आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पर बार्सिलोना वुमेन की टीम चीयर कर रही है अपने जीत को लेकर। तो यूएफए वुमेन्स चैंपियनशिप को बार्सिलोना वुमेन्स ने जीत लिया है और इसको हराया, हरा, हरा किसको हराया था दोस्तों? तो चेल्सी वुमेन को हराया था जीरो चार से, जीरो चार से चेल्सी वुमेन को हराकर इसने इस खिताब को अपने नाम किया दोस्तों। ये इसका फर्स्ट टाइटल है दोस्तों। बात करते हैं बार्सिलोना की, तो ये स्पेन की, स्पेन की टीम है दोस्तों। और बार्सिलोना फुटबॉल क्लब का जो स्थापना हुआ था वो 1988 में हुआ था दोस्तों। और बार्सिलोना फुटबॉल क्लब का जो चीफ है दोस्तों वो है जॉन लेपोर्ता। कौन है? जॉन लेपोर्ता। बात करते हैं यूएफए की, तो यूएएफए का फुल फॉर्म होता है union of union of European football association, union of European football association. और इसका यूएफए का जो फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट था इसका नाम था कार्ल कार्ल एरिक नीलसन, ठीक है, एरिक नीलसन। और अभी इसके प्रेसिडेंट कौन है प्रेजेंट टाइम में? तो इसके प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट हैं अलेक्जेंडर, यूएएफए के प्रेसिडेंट हैं अलेक्जेंडर अलेक्जेंडर कैफरीन, ठीक है दोस्तों, अलेक्जेंडर कैफरीन। तो ये सब भी एग्जाम में पूछा जाता है current affairs से रिलेटेड। आजकल यही एग्जाम का ट्रेंड है दोस्तों कि जो current affairs में इशू होते हैं उससे रिलेटेड हर कुछ पूछा जा सकता है। तो मैं आप लोगों के लिए सब कुछ कंटेंट तैयार करके आपके सामने पेश कर रहा हूं दोस्तों, अलेक्जेंडर कैफरीन, ठीक है दोस्तों। बात करते हैं कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो न्योन स्विट्जरलैंड में है। कहाँ पर? न्योन स्विट्जरलैंड में। यूएफए का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्योन स्विट्जरलैंड में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर दोस्तों। ली इवांस, ली इवांस जिसका हाल ही में निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंध रखते थे? तो ये है खेल से संबंध रखते थे। और ये कौन से खेल खेलते थे दोस्तों? ये जो ली इवांस है कौन से खेल खेलते थे? तो ये स्प्रिंट रनर थे, ठीक है, स्प्रिंट रनर। आप लोगों ने देखा होगा कि ये जो ओलंपिक में ये दौड़ते थे दोस्तों ली इवांस साहब, ठीक है। और स्प्रिंट में क्या होता था, दौड़ते दौड़ते एक बाधा आता है उसको पार करना होता है। तो ये है स्प्रिंट रनर अप थे, 400 मीटर के रेस में ये दौड़ते थे दोस्तों, और इनका निधन हाल ही में हो गया है। तो ये है खेल से संबंधित थे, ठीक है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। National institute of medicinal plant की स्थापना कहां पर की जाएगी भारत सरकार के द्वारा? तो वो जगह है सिंधु दुर्ग। सिंधु दुर्ग कहां पड़ता है दोस्तों? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र का सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे। यहाँ का गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। तो जो मेडिसिनल प्लांट है उसके लिए नेशनल इंस्टीट्यूट की स्थापना महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग में करी जाएगी। ये सब जो आप देख रहे होंगे तुलसी, गिलोय, पिपरमिंट, अश्वगंधा, ये सब जो होते हैं मेडिसिनल प्लांट होते हैं, इसके लिए नेशनल इंस्टीट्यूट की स्थापना की जाएगी। आप लोगों को भी अपने घर, अपने घरों में मेडिसिनल प्लांट्स को लगाना चाहिए दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। विजय पाटिल साहब, ठीक है, जिनका निधन हो गया हाल ही में, वो किस क्षेत्र से संबंध रखते थे? तो ये रखते थे संगीत से संबंध दोस्तों। ये एक म्यूजिक कंपोजर थे, बहुत ही प्रसिद्ध म्यूजिक कंपोजर थे। इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे फिल्मों में, जैसे कि मैंने प्यार किया, हम आपके हैं कौन में म्यूजिक कंपोज किया था दोस्तों। तो विजय पाटिल, जिनका नाम राम लक्ष्मण भी था, ठीक है, राम लक्ष्मण भी कहा जाता था इसे, इन्हें, और ये संगीत से क्षेत्र से संबंध रखते थे और इनका निधन हो गया है हार्ट अटैक से, 78 साल के ये थे, ठीक है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इंटरनेट एक्सप्लोरर, को अब स्थगित कर दिया जाएगा माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा। किस तारीख से इसकी घोषणा कर दी गई है? तो 15 जून 2020 से इंटरनेट एक्सप्लोरर को माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा बंद कर दिया जाएगा। तो बात करते हैं माइक्रोसॉफ्ट की, तो माइक्रोसॉफ्ट एक अमेरिकन कंपनी है। इसके सीईओ कौन है दोस्तों? तो इसके सीईओ हैं सत्य नडेला साहब, ये भारतीय हैं दोस्तों, सत्य नडेला। आप लोगों को ये भी ध्यान रखना है, जो भी फैक्ट हम अपने current affairs में कराते हैं आप लोगों को वो देखना है, सुनना है और यहीं पर आपको याद हो जाएगा दोस्तों। इसके सीईओ हैं सत्य नडेला। माइक्रोसॉफ्ट का स्थापना हुआ था 4 अप्रैल 1975 में, 4 अप्रैल 1975 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों? इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन, वाशिंगटन, ठीक है, वाशिंगटन अमेरिका में, ठीक है दोस्तों। और इसके फाउंडर कौन थे? तो बिल गेट्स, इस क्या बोलते हैं, माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर थे बिल गेट्स। और एक आते हैं पॉल, पॉल एलेन, ठीक है, पॉल एलेन। तो इसका नाम किसी की ज़्यादातर को पता नहीं है, तो ये भी याद रखना है कि इनके एक और फाउंडर थे पॉल एलेन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 15 जून 2022 से इसे खत्म कर दिया जाएगा माइक्रोसॉफ्ट के इंटरनेट एक्सप्लोरर को। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, तो देखते हैं कि Asia cup T twenty tournament, Asia cup T twenty tournament को स्थगित कर दिया गया है। ये किस देश में आयोजित होने वाली थी? तो दोस्तों ये होने वाली थी श्रीलंका में। तो यहाँ पर है श्रीलंका, भारत के नीचे ये एक छोटा सा देश है श्रीलंका। तो यहाँ ये जो श्रीलंका और भारत को जो अलग करता है उसको बोला जाता है दोस्तों पाक स्ट्रेट, ठीक है। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? तो यहाँ के प्रेसिडेंट है गोतबया राजपक्षे। प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो महिंदा राजपक्षे, और ये इसके भाई साहब हैं, ठीक है। और अगर श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका का कैपिटल कौन है? तो श्रीलंका का कैपिटल है दोस्तों, श्रीलंका का कैपिटल है महिला जयवर्धने कोट्टे, ठीक है, और कोलंबो भी था दोस्तों। तो इंडिया के कैपिटल हम लोग जानते हैं, यहाँ के करेंसी, पाकिस्तान के बारे में भी जानते हैं, यूएई के बारे में बात करते हैं। यूएई का जो कैपिटल है दोस्तों वो अबू धाबी है, ठीक है, अबू धाबी। यहाँ का जो करेंसी है वो है दिरहम, ठीक है दोस्तों, एमिरेट्स दिरहम, ठीक है, आपको ये सब भी याद रखना है, ठीक है। यहाँ के जो, यहाँ यूएई में आईसीसी का हेडक्वार्टर भी है दोस्तों, यूएई में नहीं, सॉरी, ये आईसीसी का हेडक्वार्टर यहाँ नहीं है, दुबई में है, ठीक है दोस्तों, दुबई में है आईसीसी का हेडक्वार्टर। चलिए बात करते हैं कि यहाँ का जो ये प्रेसिडेंट है उसका नाम है खलीफा बिन जायद अल नाहयान, खलीफा बिन जायद अल नाहयान। और अगर यहाँ के प्राइम मिनिस्टर के बारे में बात करें तो यहाँ का प्राइम मिनिस्टर है मोहम्मद बिन, ठीक है दोस्तों, यूएई के बारे में हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पास्कोनजोल एक ड्रग है, एक दवाई है जिसको कि किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों इसको एमएसएन कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है और इसके, इसके जो चेयरपर्सन है वो है डॉक्टर एमएसएन रेड्डी, ठीक है दोस्तों, डॉक्टर एमएसएन रेड्डी। और ये जो पास्कोनजोल है ये किस, किस बीमारी के लिए ये ड्रग बनाया गया है दोस्तों? तो ब्लैक फंगस। आप लोगों ने बहुत ही आजकल ये ब्लैक फंगस को बहुत सारे जो राज्य हैं हमारे देश में उसने महामारी घोषित कर दिया है इसे दोस्तों, और ये बहुत ही घातक रूप धारण कर रहा है। ब्लैक फंगस के बारे में अगर आपको जानकारी ही नहीं है, अगर आप नहीं जानते हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में इसके बारे में वीडियो बना हुआ है, आप जाकर उसे देख सकते हैं। यहाँ पर है एस आई आई यानी कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। ये एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों, और इसका जो फाउंडर था उसका फाउंडर था Cyrus S Poonawalla, Cyrus S Poonawalla. और इसके जो अभी प्रेजेंट टाइम पर चेयरपर्सन है वो है आदार पूनावाला। इसका हेडक्वार्टर है पुणे में। बात करते हैं आईसीएमआर की, तो आईसीएमआर एक गवर्नमेंट बॉडी है दोस्तों, एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, और इसके जो यहाँ इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है दोस्तों। इसको 1911 में स्थापित किया गया था, आईआरएफए उस समय इसका नाम था। उन्नीस सौ उनचास में इसको, इसको फिर से रिनेम्ड कर दिया गया उन्नीस सौ उनचास में आईसीएमआरए के रूप में। इसके सेक्रेटरी कौन है दोस्तों? तो इसके सेक्रेटरी हैं बलराम भार्गव। याद रखना है आपको, बलराम भार्गव आईसीएमआर के सेक्रेटरी हैं। अभी कोविड नाइन्टीन के कारण इन सब ऑर्गेनाइजेशन current affairs में आ रहे हैं, तो इसे याद रखना है। आती है बात डॉक्टर रेड्डी रेड्डीज लेबोरेटरी की, तो ये इस न्यूज में इसीलिए है दोस्तों क्योंकि डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी में ही कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जो कि रसिया के द्वारा तैयार किया गया है स्पुतनिक वी, उसको यहाँ पर प्रोड्यूस किया जाएगा। 850 मिलियन डोज यहाँ पर प्रोड्यूस किया जाएगा डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी में। और इसके फाउंडर कौन थे? तो कल्लम अंजी रेड्डी, ठीक है दोस्तों। और डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी का जो हेडक्वार्टर है वो है हैदराबाद में, आपको याद रखना है हैदराबाद में। और इसके सीईओ हैं इरेज इजरायली, ठीक है, इरेज इजरायली, ठीक है दोस्तों, इरेज इजरायली। आपको हर फैक्ट को याद रखना है क्योंकि हर एक फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ताउते तूफान, ठीक है दोस्तों, ताउते चक्रवाती तूफान के कारण जो प्रभावित इलाकों के लिए भारत सरकार ने किस राज्य को 1000 करोड़ वित्तीय सहायता प्रदान करने की घोषणा की है? तो दोस्तों ये है गुजरात गुजरात सरकार, गुजरात राज्य में। और गुजरात के सीएम कौन है दोस्तों? तो गुजरात के सीएम है विजय रूपानी। और यहाँ के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत साहब, ठीक है। अगर बात करते हैं उड़ीसा की, तो उड़ीसा के सीएम है दोस्तों नवीन पटनायक जी, ठीक है, नवीन पटनायक जी। और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो है प्रोफेसर गणेशी लाल। पश्चिम बंगाल की बात करते हैं तो यहाँ का सीएम है ममता बनर्जी। यहाँ के गवर्नर कौन है दोस्तों? जगदीप धनखड़ साहब। महाराष्ट्र का बात करते हैं भगत सिंह कोश्यारी, और यहाँ के जो सीएम है उद्धव ठाकरे। आपको जितने भी फैक्ट मैं बताते चलता हूं आपको याद हो जाएगा, आप हमारे वीडियो के साथ बने रहेंगे तो, ठीक है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन। अच्छा, यहाँ पर ताउते जो तूफान था इसका नामकरण किसने किया था? तो म्यांमार ने किया था। और अभी अभी एक नया तूफान आया है दोस्तों जिसके बारे में मैंने कल चर्चा किया था, यास तूफान, ठीक है। तो यास का नामकरण किसने किया है दोस्तों? यास का नामकरण किया है ओमान ने, ओमान की सरकार ने, ठीक है दोस्तों। ये नामकरण कैसे किया जाता है चक्रवाती तूफान का, इसके लिए अगर आपको वीडियो चाहिए तो मैं इसके लिए वीडियो लेकर आऊंगा दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। FIFA world cup 2020, FIFA world cup 2020 से किस देश से किस देश ने अपने को बाहर कर लिया है दोस्तों? तो अगर बात करते हैं तो इसका सही उत्तर है नॉर्थ कोरिया। ठीक है दोस्तों, नॉर्थ कोरिया ने फीफा वर्ल्ड कप 2020 से अपने आप को बाहर कर लिया है। तो बात करते हैं फीफा वर्ल्ड कप कहां पर होने वाला था, तो कतर में होने वाला था और कतर का जो राजधानी है वो दोहा है दोस्तों, दोहा। ठीक है, और जो फीफा की बात करें तो फीफा का जो हेडक्वार्टर है वो है ज्यूरिख, ज्यूरिख में स्विट्जरलैंड में। ठीक है दोस्तों, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। और इसके जो हेड हैं, ठीक है, वो है जियानी इन्फेंटिनो साहब। ठीक है, जियानी इन्फेंटिनो साहब, याद रखना है आपको ये सारे फैक्ट। ठीक है दोस्तों, जियानी इन्फेंटिनो। अच्छा, बात करते हैं फ्रांस की, तो फ्रांस का जो राजधानी है, कैपिटल है, वो पेरिस है दोस्तों, पेरिस। और इसके जो करेंसी है यहाँ चलती है यूरो। ये सब आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं। जर्मनी की राजधानी है बर्लिन, जर्मनी की राजधानी है बर्लिन और यहाँ का जो करेंसी चलता है दोस्तों यूरो ही चलता है। ब्राजील की बात करें तो यहाँ का राजधानी है ब्राजीलिया, ब्राजीलिया और यहाँ पर करेंसी चलता है दोस्तों रियल। ठीक है, रियल। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कोंगो देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों कोंगो देश जो कि एक दक्षिण अफ्रीकी अफ्रीकी देश है, तो इसको इसके प्रधानमंत्री एनाटोल कॉलिनेट मकासो, यहाँ पर ये एनाटोल कॉलिनेट मकासो जो है इसको प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है कोंगो देश के। और ये जो डेनिस सासो है, ठीक है दोस्तों, ये यहाँ के प्रेसिडेंट है और इसके द्वारा ही ये प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। और इनको किस ये जो ये कोंगो के जो नए प्रधानमंत्री बने हैं इसने किसको रिप्लेस किया है दोस्तों? तो यहां पर दिख रहा है क्लीमेंट मोआम्बा। ठीक है, क्लीमेंट मोआम्बा को यहां पर रिप्लेस किया, यानी कि यहां पर जो पहले प्रधानमंत्री थे वो क्लीमेंट मोआम्बा साहब थे। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चेन्नई मेट्रो कंस्ट्रक्शन का कॉन्ट्रैक्ट किस कंपनी को दिया गया है? तो दोस्तों इसका कंस्ट्रक्शन का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है टाटा प्रोजेक्ट्स को। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यूएन ने गाजा में अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि हमास और इजरायल के बीच में बहुत ही ज़्यादा रक्तपात हुआ था दोस्तों, लेकिन वो रक्तपात मिस्र की सहायता से, मिस्र के बीच बचाव से, मिस्र के मिस्र के कारण वहां पर क्या हुआ, वो अभी रुक गया है दोस्तों, वो जो रक्तपात था वो रुक गया है। लेकिन यूएन ने जो गाजा में जितने भी मानवीय क्षति हुए हैं, जो वहां जान माल का जो क्षति हुआ है दोस्तों, उसके लिए गाजा को कितने मिलियन डॉलर की देने की घोषणा की है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है 22.5 मिलियन डॉलर। तो बात करते हैं यूएन की, तो यूएन जो है दोस्तों यूनाइटेड नेशंस का जो सेक्रेटरी जनरल है वो है एंटोनियो गुटेरस। ठीक है, एंटोनियो गुटेरस। इसके डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल कौन है? तो अमीना जे मोहम्मद साहब, अमीना जे मोहम्मद साहब। इसके जनरल असेंबली के जो प्रेसिडेंट है वो है वोल्कन बोजकीर। ठीक है दोस्तों, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल प्रेसिडेंट के जो प्रेसिडेंट है दोस्तों वो है मुनीर अकरम, ठीक है दोस्तों। और जो यूएन के सिक्योरिटी काउंसिल का जो प्रेसिडेंसी है किसके पास है? चाइना के पास। आपको बताना है यूएन का यूएन का मेंबर कंट्री अभी कितना है और हाल ही में नए सबसे नया जो सबसे लेटेस्ट कंट्री यूएन के जो जुड़ा है यूएन में वो आपको बताना है दोस्तों। और यूएन का स्थापना हुआ था चौबीस अक्टूबर, चौबीस अक्टूबर 1945 को, 24 अक्टूबर 1945 को। चलते हैं दोस्तों, ये चल रहा है मई मंथ, ठीक है। आपको मई के मंथ के रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है वो मैं आपको लास्ट टाइम में, लास्ट वीडियो, हर वीडियोज के लास्ट में एक टॉपिक स्टैटिक जीके का लाऊंगा जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज है 23 मई, 23 मई से पहले जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है उसके बारे में मैं चर्चा करूंगा, डेली करूंगा, जिससे कि आपको ये इंपॉर्टेंट डेज याद हो जाए और यहाँ से एक नंबर आपका, एक या दो नंबर आपका पक्का हो जाए। 1 मई को कौन सा डे मनाया गया था दोस्तों? तो इंटरनेशनल लेबर डे, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस 1 मई को मनाया गया था। और उसी दिन मनाया गया था महाराष्ट्र दिवस। 1 मई को महाराष्ट्र का स्थापना हुआ था तो 1 मई को मनाया गया था। 2 मई को कौन सा देश मनाया गया, दिवस मनाया गया था दोस्तों? वर्ल्ड लाफ्टर डे, तो विश्व हास्य दिवस जो मनाया गया था 2 मई 2021 को मनाया गया। 3 मई 2021 को प्रेस फ्रीडम डे, डे मनाया गया दोस्तों, प्रेस फ्रीडम डे, ठीक है। आपको केवल एक बार बोलना है, 1 मई इंटरनेशनल लेबर डे, 2 मई वर्ल्ड लाफ्टर डे, 3 मई प्रेस फ्रीडम डे, 4 मई को मनाया गया था दोस्तों कोल माइनर्स डे, यानी कि कोल कोयला खदान में जो कोयला माइनिंग होता है उसके लिए मनाया गया था 4 मई को। और जो वर्ल्ड अस्थमा डे है दोस्तों ये इस बार 4 मई को मनाया गया था, लेकिन ये हर साल मई के फर्स्ट ट्यूसडे को मनाया जाता है, आपको ये याद रखना है। 7 मई को कौन सा डे मनाया गया था? तो वर्ल्ड एथलेटिक्स डे 7 मई को मनाया गया था और उसी दिन रविंद्रनाथ टैगोर की जयंती भी मनाई गई थी। 8 मई को कौन सा डे मनाया गया दोस्तों? वर्ल्ड रेड क्रॉस डे 8 मई को मनाया जाता है और उसी दिन वर्ल्ड थैलेसेमिया डे भी मनाया जाता है। 11 मई को कौन सा डे मनाया गया? नेशनल टेक्नोलॉजी डे। 12 मई को कौन सा डे मनाया गया? इंटरनेशनल नर्स डे। 15 मई को इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिली, मतलब परिवार के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 15 मई को मनाया गया। 17 मई को कौन सा डे मनाया गया दोस्तों? वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन डे और वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे 17 मई को मनाया गया। 18 मई को मनाया गया world AIDS vaccine day, international museum day और आर्म्ड फोर्सेस डे, ठीक है दोस्तों। अगला बात करते हैं 21 मई को कौन सा, तो नेशनल एंटी टेररिज्म डे मनाया गया उसी दिन और नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे जो मनाया गया इस बार 21 मई को मनाया गया दोस्तों। और बात करते हैं 22 मई को, तो international day of for biological diversity, जिसका चर्चा मैंने कल किया था दोस्तों। तो ये रहा मई के इंपॉर्टेंट डेज। इसी तरह से हर दिन आपके लिए स्टैटिक जीके का एक टॉपिक मैं लाऊंगा जिससे कि आपका एग्जाम में मार्क्स सुनिश्चित हो सके। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तों लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और सब्सक्राइब भी करना ना भूलें, क्योंकि आपके लिए मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs आपके लिए डेली लाता रहूंगा दोस्तों। तो तब तक के लिए अलविदा, मिलते हैं अगले क्लास में नए current affairs के साथ।